अब हम टास्क वन की डेमो देखते हैं। तो हम अपने Firewall सिस्टम पे चले जाते हैं। Firewall सिस्टम में जाके क्या करते हैं, एक रूल लिखते हैं, iptables minus T mean type of firewall, वो हमारी filter है। हमने क्या दिया, ऐड कर दिया रूल, किस डायरेक्शन में, INPUT में, कहाँ से ब्लॉक करना है traffic, सोर्स एक सौ बहत्तर है, चौबीस जीरो पॉइंट ग्यारह है। एक्शन क्या परफॉर्म करना है वो हम माइनस जे से स्पेसिफाई कर सकते हैं, DROP. तो ये रूल लिखा गया। उसके बाद हम लिस्ट करके देखेंगे iptables L minus N, तो यहाँ पे वो दिखा रहा है कि DROP ये वाला सोर्स है। अगर हम माइनस एन नहीं स्पेसिफाई करते तो वो यहाँ पे क्या दिखाने लग जाता है, उसका नाम वगैरह दिखाने लग जाता है। अब हम क्या करेंगे, अब क्लाइंट वन पे क्लाइंट इलेवन पे जाके क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करते हैं, टेलनेट हमने पहले ही टाइप कर रही की हुई है, तो linux में बार बार टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। linux एक हज़ार कमांड की हिस्ट्री रखता है, तो हम टेलनेट करके देखते हैं, नहीं करेगा, हम कंट्रोल सी से कैंसिल कर देते हैं। फिर हम एस एस एच करके देखते हैं। एस एस एच की क्या कमांड है, एस एस एच, हम एस एस एच को कह रहे हैं एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो वन पे चले जाना, वहाँ यूज़र पूछेगा विपिन बता देना, इसको भी नहीं करने दे रहा। फिर हम किसको देखते हैं, ई लिंक्स को भी चेक कर लेते हैं, ये भी ये टाइम ले रहा है, तो हम इसको भी कैंसिल कर देते हैं। फिर हम एफ टी पी को भी देख लेते हैं, एफ टी पी भी नहीं करने देगा। और फिर लास्ट में हम क्या करते हैं, पिंग भी करके देख लेते हैं, पिंग भी नहीं करने देता। तो यही तो हम चाहते थे, बट हम और वेरीफाई करना चाहते हैं। क्लाइंट थर्टी वन पे जाके देखते हैं, तो क्लाइंट थर्टी वन पे जाके हम चलो दोबारा से चला देते हैं, टेलनेट एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट एक, वहाँ पे विपिन यूज़र है, पासवर्ड वन करने दे रहा है, कोई इशू नहीं। पिंग भी करके देख लेते हैं, पिंग माइनस सी टू एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट एक, कोई इशू नहीं है, करने दे रहा है। तो इससे क्या प्रूव होता है कि हमारा जो रूल लिखा था वो सही है। अब हमें रूल चाहिए नहीं, तो हम क्या कर देते हैं, रूल को डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के लिए कुछ नहीं करना आपने, ए की बजाय आपने क्या कर देना है, डी लिख देना है। अब फिर हम लिस्ट कमांड से क्या करके देख लेंगे, तभी हमारा कोई रूल नहीं है। तो हमने जो पहले वाला टास्क है उसको सक्सेसफुली परफॉर्म किया है।